आज की प्रमुखवर मोधी हैं तो मुम्किन है अंदुशक शिक्षामित समायोजन समायोजन को लेकर अंदुशक शिक्षामित्रों को शिक्षक छात्रन पात में जोड़कर पूर्ण हुआ प्रथम चर्ण लगातार अंदुशक निमती करण के लिए मिला जा रहा है मंत्री जी ने अश्वासन दिया कि आपका काम जल्द पूरा किया जाएगा नो हजार रुपए के अल्प मांदे में घुजारा मुश्किल है अंदुशक मांगे समानकार समान बेता अब ख़वर बिस्तार से नमस्कार आप देख रहे हैं अंदुशक नियूज स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल अंदुशक नियूज पर साथ यहाँ पर एक बड़ी ख़वर बड़ा संकेत प्रदेश सरकार त्वारा आ रहा है कि अंदेशक और शिक्षा मित्रों का समायोजन हो जैसा कि आप सभी जानते हो बनारस की रैली में मानिय मोदी जी ने कहा भी था कि शिक्षा मित्रों का जरूर कुछ ना कुछ अवश्य करेंगे समधा कर्मियों के साथ नयाय किया जाएगा जिसका बड़ा सुबूत आप सभी को मिल चुका है चात्र शिक्षा मित्रों को जोड़ा है कह सकते हैं यह पहला चरण है समायोजन का जिसे पूर्ण किया गया है बाकी सारी पुर्क्रियां इस तरह से होगी क्योंकि किसी चीज को जब इस्थाई किया जाता है तो उसके एक एक पहलू को किलियर करते हुए उसको पूंड किया जाता है ताकि कोई भी आगे अर्चन ना है आप यह समझ लिजिए अगर आप बुद्ध जी में हो तो आप संकेत और आप आभास कर सकते हैं कि यही जो आपको छात्र शिक्षर इंपात में जोड़ा जाना यही कहीं न कहीं हमको समायोजन की तरफ ले जा रहा है साथियो आपको बताना चाहेंगे महानिदेशक वेशिक शिक्र अपना शिरी बियकरन आनन जी को बनाया गया है और उनसे ही मानी योगी जी वारता करके कुछ न कुछ रास्ता निकालेंगे समायोजन को ले कर क्योंकि आप जानते हो समानकार समान वेतन समस्त परदेशों को देना है यह आदेश जारी है वारत सरकार द्वारा और यहाँ पर आप देख रहे हैं रुद्र यादब जी एवं हिमाशु बर्मा जी पुछ भुगुछ भेट करने हैं और इन्होंने एक अपना लेटर भी करिया है मानमिय मंत्री जी के लिए नंदेशक इस्थाई करन साध्य यहां पर एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज अंदेशकों के लिए है S.C.E.R.T. के निदेशक श्री सर्विंद विक्रम सिंग जी से मुलाकात कर अंदेशकों नई शिक्षानीती के लिए जो कमेटी गड़ित की गई है उसके वारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त की जिस पर सर्विंद विक्रम सर ने बताया कि ये कमेटी नई शिक्षानीती के क्रिया अनवैन के लिए बनाई गई है उसके बाद पैरवी के क्रम में बेसिक शिक्षा मंत्री जी से सचिवाला में अंदुशकों द्वारा मुलाकात की गई सब प्रथम अपना एक मात मुद्धा निवती करण पर लिखित गयापन दिया गया और मौकी वारता में मानि मंत्री जी ने पूरा भरोसा दिलाया कि इस बार आप लोगों का निवती करण अवश्य करवाया जाए जिसके लिए सरकार प्रियासरत है हम सभी प्राशरत है इसी के साथ ही पुना याद दिलाया गया मानि मंत्री जी के लिए अंदुशकों द्वारा ग्रह ब्लाक ट्रांसफर के लिए तब उन्होंने बोला कि हम जल्द ही ये काम आपका पूरा करवाएंगे मुझे याद है पिछली बार भी इसी मुद्धे पर बात होई थी जल्द ही अब इसका भी कार संपूर्ण किया जाएगा इसी क्रम में जिल्द परताप गड़ के लिए जिल्द विशिक्षक शाधिकारी के द्वारा शाषना देश के इतर कार्य भी होगा उन्होंने शाषना देश चारी गया था अंदेशकों का रिनोल रोका था मानी मंत्री जी को बताया कि नौ वर्सों से लगातार तनमन धन से अंदेशक शिक्षव ब्रबाब की सिर्वा कर रहे हैं लहाज आप परताप कड़ के विए स्विए को फोन किया गया मानी मंत्री जी के द्वारा कि ऐसा ना किया जाए मानी मंत्री जी ने तुरंट विए सिक्षव मन्त्री जी को बताया और कड़ी नाराजगी जाहिर की है मानिवेशिक शिक्षा मंत्री जी ने बिये से परतापगर से फोन पर बात कर जवाब मांगा है साथियों बताना चाहेंगे साथियों इसी बीच वो ग्यापन दिखाना चाहेंगे जोकी उच प्रात्मिक अंदेशक शिक्षा वेलफेर अशोशियसन के द्वारा दिया गया है इसमें क्या लिखा गुआ है हम आपको बताना चाहेंगे सेवा में मानिवेशिक शिक्षा मंत्री उत्तर प्रतिस विशे है उत्तर प्रतिस राज्जी के सरकारी उच्छ प्रात्मिक विध्यालम में अंदेशक शिक्षा पत के इस्थाई करण के संबन महोद है उत्तर प्रतिस राज्जी के उच्छ प्रात्मिक विध्यालम में बर्स 2013 में आर टी ई एक्ट तो जार नौ अनवारी एवंबाल शिक्षा अधिनियम के तहट बिविन वेश्यों जैसे की कंप्यूटर शिक्षा कराशिक्षा शारेर शिक्षा शिक्षा कृष्षी आदी पदों के सापिक्ष अन्शकालिक अंदेशक शिक्षक के रूप में रखे गए थे बड़े दुख के साथ बताना चाहेंगे कि लगवग नौ वर्ष पूर्ण होने जा रहे हैं साथ हजार रुपए अल्प मानदे अंदेशकों को दिया जा रहा है इसके लिए वो शिक्षन कार कारने के लिए मजबूर है साथ हजार रुपए में अल्प मानदे घर से विध्याले की दूरी और इस महगाई के दोर में घर चलाना बहुत ही मुश्किल हो रहा है आता श्रीमान जी से निवेदन है कि हम अंदेशकों को शिक्षक के पद पर ही इस्थाई करने के किरपा करें हमारे साथ साथ हमारे परिवार के लोग भी आपक परिजी के लिए और पूरी वारता की अपने वारे में अंदेशक शिक्षकों के इस्थाई करण के वारे में साथ हो तो ये थी खास रूपोर्ट समयोजन से संबंद हर छोटी बड़ी ख़बर पर अंदेशक न्यूज पैनी नजर रख रहा है और लगातार आपको दिखा रहा है हर वो ख़बर जो इस्थाई करण से संबंद है अंदेशक शमायों से संबंद है पुना एकवा साथियों आप सबी से निवेदन करना चाहूंगा हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दवादे थाकि हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके हमारी हर नियूस का मिलते किसी और खास ख़बर के साथ तब तक बने रही है हमारे चैनल के साथ जैहिन जवारत वंदे मातरी